Hello everyone, our today's topic is use of ever. आज हम पढ़ने वाले हैं use of ever, ever का यूज़, जिसका हमने पार्ट फर्स्ट पहले क्लियर कर लिया था। अब हम पढ़ेंगे पार्ट सेकंड, और पार्ट सेकंड के अंदर हम पढ़ने वाले हैं wh family plus ever, यानी डब्ल्यू एच फैमिली जो डब्ल्यू एच से वर्ड स्टार्ट होते हैं उनके साथ में एवर का यूज़। और डब्ल्यू एच के साथ जब भी कभी एवर लगता है तो उसका मीन्स हो जाता है भी, यानी वर्ड तो देखिए देखने में इतना बड़ा है लेकिन इसका हिंदी मीन्स हो जाता है ओनली एंड ओनली भी। जैसे हम सबसे पहला वर्ड देखते हैं Whatever और whatsoever. Whatever और whatsoever. अब इसका जो हिंदी मीन्स हो जाता है वो हो जाता है व्हाट का मतलब जो कुछ और एवर भी, जो कुछ भी। तो जब भी कभी हम डब्ल्यू एच फैमिली के साथ में एवर का यूज़ करेंगे तो उसका सिंपल सा मीन्स हमारे सामने आएगा जो कुछ भी। आप देखिए इसको English में जो कुछ भी English को इन, में English में कहते हैं हम एनीथिंग एट ऑल, जो कुछ भी यानी एनीथिंग एट ऑल, कोई भी चीज़ हो। तो देखिए इसका एक एग्जाम्पल हम देखते हैं कि जो कुछ भी तुम्हारे पास है वो मेरा है, जो कुछ भी तुम्हारे पास है वो मेरा है। तो इसे हमें English में ट्रांसलेट करना है। What, whatever, सबसे पहले हम लिख देंगे whatever you have, whatever you have, फिर हमारा कॉमा आ जाएगा कि जो कुछ भी तुम्हारे पास है, it is mine, वो मेरा है। Whatever you have is mine, वो मेरा है। दूसरा आ जाता है हमारा जो कुछ उसने कहा वह सच नहीं है, जो कुछ उसने कहा वह सच नहीं है। Whatever he told या whatever he said is not true, whatever he said is not true, जो कुछ भी उसने कहा वह सच नहीं है। अगला देखिए, जो कुछ भी तुम्हारे पास है मुझे दे दो, जो कुछ भी तुम्हारे पास है मुझे दे दो। Whatever you have, फिर कॉमा आ जाएगा हमारा, give me, whatever you have give me, जो कुछ भी तुम्हारे पास है मुझे दे दो। तो देखिए हमारे अगले स्लाइड के अंदर हम पढ़ेंगे when ever, when ever या when ever की जगह when so ever, तो दोनों का ही मीन्स हो जाता है जब कभी भी। तो देखिए व्हेन का मीन्स जब भी होता है और कब भी होता है, तो यहाँ पर व्हेन का जब और।